जाकिर कॉलोनी में जो तीन मंजिला मकान गिरा उसमें दबकर दस लोगों की मौत हो गई। इस मामले में एक बड़ा खुलासा ये हुआ है कि लापरवाही भी बरती गई है। मेरठ नगर निगम ने बाकायदा एक नोटिस भी दिया था कि मकान की स्थिति खराब है, जर्जर है, इस मकान को खाली करा दीजिए और जहां आपकी डेयरी है उस डेयरी को वहां पर शिफ्ट कर लीजिए। ये खुलासा किया है मेरठ नगर निगम के प्रभारी नगर स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर हरपाल सिंह ने। डॉक्टर साहब, क्या नोटिस दिया गया था आपकी तरफ से?
देखिए सर, ये जो है नोटिस लगभग छः माह पहले इन्हें दिया जा चुका था कि वैसे तो जो अवैध डेयरी है इनके सब के खिलाफ हम विधिक कार्रवाई कर चुके हैं। उसमें नोटिस देना, चालान की इनके खिलाफ भी बीस हज़ार रुपये का चालान कटा हुआ है और एफआईआर कराना। लगभग साढ़े तीन सौ डेयरी के खिलाफ अब तक हम लोग एफआईआर करा चुके हैं। ऐसी डेयरी जो बिल्कुल जिन्होंने पानी का दोहन कर रखा और गोबर जो है वही बहा देते हैं, उन सभी लोगों को नोटिस दिया हुआ है। उनमें से एक ये भी थी नफीसा जी, तो लेकिन इन्होंने ध्यान नहीं दिया और लास्ट पिछले सप्ताह ही हमारे माननीय पार्षद जी भी इनके घर जाकर बता के आए कि आप अपनी डेयरी खाली कर दो, ये स्थिति इसकी मकान की ठीक नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लापरवाही हुई है जिससे बड़ा हादसा हुआ है।
अच्छा डॉक्टर साहब, जिस तरीके से डेयरी चल रही थी, अभी आप एक पानी के दोहन की भी बात कर रहे हैं कि भाई पानी का दोहन बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, तो क्या आप डेयरियों के खिलाफ फिर कोई नगर निगम बड़ा अभियान चलाने जा रहा है?
डेयरियों के खिलाफ इस हादसे से पहले ही पिछले सप्ताह ही एक मीटिंग बुलाई थी नगर साहब के आदेशानुसार। उसमें मैंने सभी अपने एसएफआई को एक चा, वो चालान और नोटिस बुक छपवा के दे दी गई है कि सभी डेयरियों का दोबारा से सर्वे कर लिया जाए और उनके खिलाफ पुनः विधिक कार्रवाई की जाए।
हम्म, किस तरह की कार्रवाई आप लोग अमल में लाएंगे?
हम लोग पहले उन्हें नोटिस देंगे खाली करने का, नहीं करेंगे तो फिर उन्हें चालान देंगे और नहीं तो फिर हम उनका आरसी भी कटवाएंगे। अब बिल्कुल।
अच्छा, इस बार आरसीबी जारी करेंगे। कितनी ऐसी डेयरी होंगी डॉक्टर साहब मेरठ शहर की बात करें तो?
लगभग मेरठ शहर में अभी भी 800 डेयरी के करीब है जो अवैध रूप से चल रही है।
हम्म, तो उन 800 डेयरी के खिलाफ अभियान चलेगा इस बार?
बिल्कुल अभियान चलाएंगे।
हम्म, हम्म। तो क्या इन लोगों के लिए जो ये बार बार एक कैटल कॉलोनी की मांग कर रहे थे कि भाई हमें कैटल कॉलोनी दे दीजिए, हम लोग यहाँ से बाहर चले जाएंगे?
ये एक बड़ी समस्या यह है कि कैटल कॉलोनी नगर निगम के हाथ में नहीं है, वो जिला प्रशासन और एमडीए, जिला पंचायत, तीन विभाग इसमें इन्वॉल्व है। हमें तो नगर निगम के लिए जो हमारा जो एक्ट है वो नगर निगम से बाहर डेयरी करनी है। एक जो डेयरी वालों का प्रकरण है माननीय उच्च न्यायालय में, उनका भी जो है ध्यान रखा जाएगा, लेकिन हमें डेयरी ये जो ऐसे ऐसे हादसे ना हो इनके खिलाफ बिल्कुल सख्त सख्ती से कार्रवाई करनी है।
अभी हादसे की आपने बात की, अगर आपकी बात मान ली जाती या पार्षद की बात मान ली जाती तो शायद इतना बड़ा हादसा ना होता।
हाँ, ये जो इतना बड़ा हादसा हुआ है, दस लोगों की असामयिक मृत्यु है, बहुत दुखद है, ऐसा हादसा ना होता। अभी वहाँ पे भी उसी मोहल्ले में एक और घर देखा था, उसमें एक बिल्कुल ऐसे ही खंडहर सा बना हुआ है और वो भी कभी भी गिर सकता है। उसके लिए भी मैं इसमें कल एक पत्रकार बंधु थे मेरे साथ, तो मैंने उन्हें दिखाया कि उसमें 600 बच्चे पढ़ रहे हैं, ऐसे ऐसे उसमें एमडी भी कार्रवाई करे तो अच्छा है कि आगे ऐसे हादसे ना हो।
ना हो तो ये माना जाए करीब साढ़े आठ सौ डेयरियों के खिलाफ अब फिर एक बड़ा अभियान मेरठ नगर निगम छेड़ने जा रहा है।
जी सर, बिल्कुल चलाएंगे ना अभियान।
तो क्या भैंस वगैरह जब्त भी करेंगे? जैसे पहले आपके कैटल कैचर हैं, सब भैंसों को ले जाते थे, बाहर जब्त करते थे, क्या इस बार?
नहीं, बिल्कुल, जो मान लेंगे तो कोई बात नहीं है, वो अपने लेके जाए, नहीं तो हम कहते जो अपने कैटल कैचर से उनकी भैंसों को भी उठाया जाएगा और अपनी गौशाला में रखा जाएगा।
अच्छा, जो इस तरीके से जर्जर मकानों में या कहीं इस तरीके से डेयरी हैं, उनके लिए कुछ और अलग से कोई नियम या कोई और सख्ती आप लोग करने जा रहे हैं?
देखिए, अभी तक हम नगर निगम के द्वारा किसी भी डेयरी के किसी भी पशु को कोई पंजीकरण नहीं किया गया है और हमारी नज़रों में, नगर निगम की नज़रों में ये सभी जो भी यहाँ पे पशुपालन किया जा रहा सिटी के अंदर, ये अवैध है।
हम्म हम्म हाँ। अच्छा, जितनी भी डेयरी और पशु पाल रखे हैं।
जी बिल्कुल अवैध है।
अच्छा, किसी ने कोई रजिस्ट्रेशन, कोई नियम है ऐसा रजिस्ट्रेशन कराने का?
वैसे तो रजिस्ट्रेशन का नियम है, लेकिन डेयरी चलाने का कोई नियम नहीं है सिटी के अंदर।
हम्म, लेकिन इस हादसे के बाद अब नगर निगम सख्ती के मूड में नजर आ रहा है।
बिल्कुल सख्ती करनी पड़ेगी जिससे ऐसे हादसे ना हो। ये बहुत कष्टदायी हादसा है। पिछले तीन दिन से हमारी टीम पूरी तरह वहाँ लगी रही, आपने देखा भी है, और छोटे-छोटे बच्चों को भी हम लोगों ने निकाला है, बहुत दुखद था।
जी जी बिल्कुल देखा मैं। हम्म
तो आगे ऐसा कोई हादसा ना हो तो सभी लोगों को हम अलर्ट करेंगे।
तो जो नब्बे वार्ड है, नब्बे वार्ड में बोल दिया गया है सबको?
सभी में जो अपने एस एफ आई है सबको सचेत किया जाता है, सबको जो है उन्हें निर्देशन दिया जा चुका है, बुकलेट दी जा चुकी है और हम कल से ही कार्रवाई शुरू करेंगे।
हम्म तो पहले नोटिस देंगे सबसे, सबको नोटिस देंगे।
बिल्कुल सबको नोटिस देंगे। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, मेरठ के प्रभारी नगर स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर हरपाल सिंह हैं और सीधा ये कह रहे हैं कि इस मामले में किसी भी कीमत पर अब लापरवाही नहीं बरती जाएगी। उन्होंने बड़ा खुलासा किया है कि बाकायदा जो नफीसा हैं उनको नोटिस जारी किया गया था कि आपके मकान की स्थिति जर्जर है, डेयरी यहाँ से शिफ्ट कर लीजिए। एक हफ्ते पहले पार्षद और जो नगर निगम के कर्मचारी हैं वो भी चेता कराए थे कि मकान बड़ी बुरी स्थिति में है, शायद नगर निगम की मान ली जाती तो इतना बड़ा हादसा ना होता। और अब इस हादसे के बाद मेरठ नगर निगम मेरठ के नब्बे वार्डों में एक बड़ा अभियान चलाया जा रहा है। जो सफाई निरीक्षक है सबको कह दिया गया है नोटिस दीजिए, उसके बाद फिर नोटिस दीजिए और ज़रूरत पड़ी तो भैंसों के जब्तीकरण करने का जो काम है वो भी नगर निगम करेगा। Sanuj Sharma, ABP news, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।